2019 में हुआ क्या, किसने किसको धोखा दिया?
देखिए, धोखा तो उद्धव जी ने दिया। मेजोरिटी आने के बाद जिस समय उद्धव जी के ध्यान में आया कि नंबर्स इस प्रकार के हैं कि वो हमारे यहाँ से हटकर दूसरे दो लोगों के साथ चले जाए तो सरकार बन सकती है, उसी एस्पिरेशन के चलते उन्होंने कांग्रेस से बातचीत, एनसीपी से बातचीत शुरू की। क्लियर मैंडेट मिला है और 10 दिन वो टाल रहे हैं, तो हमारे ध्यान में आ गया कि he has decided he wants to become a chief minister. तो एनसीपी की ओर से कुछ लोगों ने हमसे बातचीत की, उन्होंने कहा कि और हमने साथ में आना चाहिए। हमने मीटिंग शरद पवार जी के साथ की। शरद पवार जी ने इस बात को माना कि महाराष्ट्र में स्टेबल गवर्नमेंट देंगे, BJP और एनसीपी साथ में आएंगे। And one fine morning Pawar साहब पीछे हट गए। उस समय अजित पवार ने कहा कि इतने आगे जाने के बाद मैं वापस नहीं आ सकता हूँ।
ऑपोजिशन यूनिटी की जब बात चल रही थी तो शरद पवार जी थोड़ा godfather kind of a role में थे, लेकिन अब उनके, अ, स्वास्थ्य के कारण वो थोड़ा बैक सीट ले रहे हैं। तो एनसीपी का क्या वजूद है उस यूनिटी में?
आप शायद शरद पवार जी को जानते नहीं है। अपोजिशन यूनिटी को ड्राइव करने वाले पवार साहब ही हैं। सारी अपोजिशन पार्टीज जो एक दूसरे का मुंह भी नहीं देख सकती, ऐसे लोगों को भी एक दूसरे के सामने बैठाने की जो एक क्षमता है वो पवार साहब में। देखिए, he has health reasons but is fit. At his age is politically totally alert.